दिसकार हाजी बाच्चों आज हम अपना advanced math में first topic लेंगे type 1 number system का unit place part a तो बच्चो type 1 type 1 हमारा unit place base question होंगे unit place base question होंगे advanced math chapter 1 इसमें number system type 1 unit place base question होंगे इसमें आईए सबसे पहले समझते है, unit place है क्या, for example एक number लेते हैं, 35, इसमें देखें बच्चों, जो 5 हमारा, यह हमारा unit place है, यह क्यों है हमारा unit place, क्योंकि अगर आप देखते हैं, 5 multiply by 1, और यहां पर देखेंगे, इसको हम unit place कहते हैं, और 3 को हम क्या कहेंगे, 10th place, 10th place क्यों कहते ह हैं, क्योंकि यह 10 का multiple होते हैं, तो 5 हमारा unit place क्यों है, क्योंकि यह unit का multiple है, और 3 हमारा 10th place क्यों है, क्योंकि यह हमारा 10 का multiple है, अगर आप देखें, तो यह आपका 35 के equal होगा, इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, इसलिए 5 को यहां पर हम unit place कहेंगे, और क्यों कहेंगे, आपको यह हए क्लियर है कि यह हमारा unit का प्लीपल है को और एक्जामपल लेते हैं 78 अब 78 में unit place क्या है हमारा 78 में 8 हमारा unit place है क्यों है हमारा यह unit place क्योंकि 8 multiply by 1 एक हमारे पार 7 है वो 10th place है multiply by 10 और यह किस के equivalent हो जाएगा यह78 के equivalent होगा इसलिए बच्चों यहाँ पर 8 को unit place कहा गया क्योंकि यह 8 आपका 1 के multiple में है, अब आएए देखते हैं कि आपको exam में questions किस तरीके के हो सकते है unit place base पे, सबसे पहले आपको clear है कि unit place किसे कहते हैं, आगे देखिए, एक question लेते है unit place का basics है, question 3 multiply by 4, multiply by 8, multiply by 6, multiply by 2, एक question है, इसको solve करेंगे, तो जो result आएगा, उस result का unit place क्या होगा, question यह है, तो आप generally कहेंगे, सर यह तो बहुत easy है, क्योंकि इसको तो हमें multiply करना है, और देख लेना unit place का है, आईए देखते हैं फिर, 3 multiply by 12, multiply by, आप 8 करेंगे, 96, multiply by 6 करेंगे, तो 6 into 6, 36, 3, और यह आपका ह हो गया, 57, multiply by 2 करेंगे, 12, 1, 15, 1, 11, तो यहाँ पर आपका unit place क्या है बच्चों, 2, तो यह बहुत simple था कि इसका unit place क्या होगा, तो क्या decide क्या आपने, इसको simply क्या करना है, multiply करना है, जो result आएगा, उस result को देख लेना है कि उस पर unit place क्या है, लेकिन बच्चों यह इस तरीके के multiplication, यह सिरफ यहीं पर possible है, जहाँ पर आपके पास में, digit इतने small है, लेकिन अगर आप देखें, इसी question को इक दूसरे वे में कर सकते हैं, आप देखें हैं, यहाँ पर जब हमने unit place बताए, तो सिरफ और सिरफ हमने two result रखाए, क्योंकि two ही हमें बताना था, बाकी का कोई भ आपको unit place बताना है, तो पूरा complete 12 को लेकर के आगे मत बढ़ो, आप आगे 2 को लेकर के बढ़ो, तो 12 में हम क्या रखेंगे यहाँ पर, 2, 12 का unit place क्या है, 2, तो 2 multiply by 8, 2 multiply by 8 क्या होगा बच्चो, 16, अब 16 में अगर आप देखते हैं, तो unit place क्या है, 6, उसके बाद आप पूरे 16 को लेकर आगे नहीं जाएंगे, क्योंकि आपको find ही unit place करना है, तो आप सिरफ और सिरफ 16 का unit place क्या है, 6, आप इस 6 को लेकर के आप आगे बढ़ेंगे, तो 6 multiply by 6, क्या होगा 36, फिर इस पूरे complete 36 को आगे लेकर जाने की कोई भी जूरत आपको नहीं है, क्योंकि आपको find ही अब आपको complete result आपको answer नहीं देना है, तो 12 का unit place क्या होगा, 2, तो इस case में आपका answer क्या है, 2, तो आपको अगर आप यह सोच रहें कि sir हम multiply भी कर सकते हैं, तो यह तो खेर बहुत basic question है, अगर इस तरीके question अगर आपको face करने पढ़ जाएं, for example, 2, 8, 3, 5, 7, 6, multiply by 3, 8, 9, multiply by 2 2, 3, 1, multiply by 8, 2, 4, 1, यह motion है बच्चो, अगर आप कहते हैं कि हम यहाँ पर multiply करेंगे, तो देखेगा, यहाँ पर इसको इस process में लेकर जाने में, multiply करने में, आप भी समझते हैं कि बहुत time इसमें आपका consume होगा, तो इस case को हम किस तरीके से करेंगे, जैसा मैंने आपको समझा है कि आपको unit place निकालना है तो सिरब और सिरब आप focus unit place पर कीजिए, 6 multiply by 9, 54, अब 54 का unit place क्या है, 4, 4 को आप आगे लेके जाएंगे, 4 बंजा 4, अब फिर इस 4 को आगे लेके जाएंगे, 4 बंजा 4, तो इसका unit place पर answer क्या है बच्चो, unit place पर इसका answer है, 4, तो क्या इसका answer है, 4 इसका answer है, तो मैं आपको यही कह रहा हूँ कि आप complete number को लेके चलने की कोई जरूरत नहीं है, आप सिरफ और सिरफ unit place को लेकर के चलें, और आप देखें कि यहाँ पर unit place पर आपका क्या आएगा, तो क्या आपका unit place पर आया, 4, तो यहाँ पर आप इस चीज को समझ रहें, कि unit place आपको कभी भी calculate करना हो, तो सिरफ और सिरफ आपको अपना focus unit digit पर ही करना है, clear है, कोई doubt इसमें बच्चों, आगे बढ़ें, देखिए, इस तरके कुछ questions और ले रहेते हैं, for example, 3, 8, 2, 0, multiply by, 2, 8, 2, 9, multiply by, यहाँ पर देखेंगे बच्चों आप, एक question आपके सामने, यहाँ पर unit place पर क्या होगा, आपको इस चीज अच्छी से समझना होगा, कि अगर आपका unit digit 0 हो गया, तो 0 एक ऐसा number है, जो किसी को भी multiply करें, result क्या हो जाता है आपका, वो 0 कर देता है, तो यहाँ पर जब आपका 0 है, तो ज्यादा आपको multiply या आगे सोचने की जुरूत नहीं है, अपना time बचाए और इसके 0 multiply by this 0, multiply by this 0, 0 multiply by this 0, तो इस case में आपका answer 0 ही आना है, तो अगर एक बार 0 आ जाए, अब आगे आप कितने भी आगे जाके multiply करते रहे है, वो हमें से 0 ही रहेगा, तो इसलिए जब एक बार आपको 0 मिल जाए, तो आपको आगे solve करने की कोई जूरूत नहीं है, सीधा इसका unit place क्या रहेगा बचो, 0 ही इसका unit place रहेगा, clear है, एक और question देखते हैं इसमें, अगर देखें बच्चों, यहाँ पर हम unit place find करते हैं अपना, तो इस case में आप देखेंगे, कि यहाँ पर आपका 1 multiply by 1, multiply by 9, फिर जो unit place पर आएगा, बदैन multiply by 2, फिर जो unit place रहेगा, multiply by 9, इस तरीके से आप करकरके, और आप अपना unit place निकाल सकते हैं, लेकिन आपको एक ची को कि 2 और 5 को अगर आप multiply करते हैं कभी भी, तो result आपका क्या बन जाता है, 10, और unit place पर क्या जाता है, आपका 0, तो इस तरीके की sequence में अगर आपको कभी भी, आपको 2 और 5 unit place पर आ रहा है, तो वो आपस से multiply करके, वो 0 ही produce करेंगे, इसलिए इस case में भी आपको इस तरीके से 9, 9 into 2, 18, 18 का unit place, 8, 8 multiply by 9, 72, 72 का unit place, 2, 2 multiply by 9, 18, 18 का unit place, 8, 8 multiply by 5, 40, 40 का unit place, 0, तो इसका answer किया, वो 0, यहाँ पर भी हमने कुछ अपना time, यहाँ पर हमने लगाया है, जबकि जानते थे हम, कि यहाँ पर क्या है, 2, और यहाँ पर क्या है, 5, और 2 और 5 कभी भी आपस से multiply होते है, तो वो unit place क्या कर देते है, 0, तो इसलिए इस case में आपको 2 और 5 को देखते ही, यह decision ले लेना चाहिए था, कि इसका unit place क्या होगा, इसका unit place 0 होगा, clear है बच्चो, यह चीज़े clear रहे हैं आपको, तो हम part A में समझ रहे हैं, कि unit place को किस तरीके से हम calculate करेंगे, clear है बच्चो, क अब देखिये, part B, unit place, unit place part B, तो कुच्चे ले रहे हैं रहे हैं, raise to power 129, इस पे देखियेंगे बच्चो, कोशन है कि इसको अगर हम solve करते हैं, तो unit place पे क्या आएगा, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब होता है, कि base को, base से ही multiply करना है, और कितने times करना है, जितने कि उसकी power है, मैं फिर से clear कर दूँ, देखिये, 2 raise to power 3, इसका मतलब यह नहीं है, कि 2 into 3 करकर के आप 6 answer देंगे, यह गलत है, इसका मतलब होता है, base को, base से ही multiply करना है, और कितनी बार करना है, जितने कि उसकी power है, तो 3 times इसको multiply करना है, तो सबसे पहले आपको समझना होगा, कि यह base है, और इसको हम क्या कहते है, power, हिंदी में कहेंगे इसको आधार, इसक multiply by 3, 5, 8, 0, multiply by 3, 5, 8, 0, और यह कितने times होने आला है, बच्चो, यह 129 times ऐसा होगा, और आप समझते हैं इस चीज को, कि unit place पर 0 आ गया, तो 0 multiply by something is 0, तो इस case में आपका unit place पर क्या रहने वाला है, बच्चो, 0 ही आपका, यहाँ पर answer आने वाला है, तो आप इस चीज को समझत करते हैं, कि अगर आपके unit place पर 0 है, पावर कुछ भी हो, unit place पर 0 है, तो पावर कुछ भी हो, इसको solve करने कोई जूरुत नहीं है, आपके unit place always क्या रहेगा, 0 ही रहेगा, unit place, no change, clear है बच्चो, कोई doubt किसी बच्चे को, अब आगे आप देखेंगे यहाँ पर, एक और question ले र 5, इस case को भी अगर हम express करते हैं, तो 3, 21, multiply by 3, 21, multiply by 3, 21, और यह कितनी times होगा, यह 35 times होगा, clear है, और आपको unit place calculate करना है, तो सिरफ और सिरफ आप focus किस पर करेंगे, आप अपना focus पूरा का पूरा आप unit place पर ही रखेंगे, तो यहाँ देखेंगे, अगर आप 1, multiply by 1, multiply by 1, तो 1 को कितनी बार भी आप 1 से multiply करेंगे, result आपका no change, आपका unit place क्या रहेगा, 1 ही रहेगा, तो इस case में भी अगर आप देखेंगे, तो unit place क्या होगा, no change, आपका 1 ही answer है, clear है, तो अगर आपके base का unit place 0 है, power कुछ भी हो, unit place में कोई change आया, नहीं, unit place क्या आपका 0 ही है, और अगर आपके base में, base क्या unit place 1 है, पावर कुछ भी हो, क्या unit place में कोई change आया, नहीं, unit place आपका क्या है, 1 ही है, और देखते हैं, question और, इस case में discuss करते हैं, तो आप इसी इसको समझते हैं, कि इसको क्या मतलब है, इसको आप multiply करते चले जाएंगे, 3785 को, आप कितनी बार multiply करेंगे, जितने कि इसको power है, तो मतलब कि 28 टाइम्स ऐसा होने वाला है, और आपको unit place कालकुलेट करना है, तो आपको अपना focus किस पर रखना पड़ेगा हो, सिर्वा सरफ unit place पे, तो 5 एक ऐसा number है, 5 into 5, 25, फिर 25 का unit place क्या है, 5, फिर 5 into 5, 25, फिर 5 का unit place क्या है, 5, इस तरीके से बच्चो आप 5 को कितने बार भी multiply कर लें, आपके unit place पे क्या आएगा, आपके unit place पे 5 ही आएगा, तो यहाँ पर इस case में भी base अगर 5 है, तो unit place में कहूंगा no change, unit place में कोई change नहीं होगा, यह बच्चो इस specific rule है, इस specific rule का मतलब ही हो गया, कि देख देखते ही आपको पता होना चाहिए कि इसका answer क्या है, solve करने को जूरत नहीं है, आईए एक और देखते हैं, मा लिजे के base का unit place अगर 6 है, तो क्या होगा, तो base का unit place अगर 6 है, तो क्या होगा, 126 raise to power 21 है, तो 126 multiply by 126 multiply by 126, same, आप देखेंगे 21 times तक जाएगा यह, और आप इस चीज़ को अच्छे से समझते हैं, कि 6 multiply by 6, 36, unit place पर क्या है 6, फिर 6 multiply by 6, 36, unit place पर क्या है 6, तो इस चीज़ को आप अच्छे से समझ गया है, कि 6 को 6 से कितनी बार भी multiply कर लें, आप unit place में कोई change है, नहीं होने वाला है, unit place क्या रहेगा 6, इसलिए यहाँ पर भी हम कहेंगे, unit place no change, 6 ही आपका क्या रहेगा, answer रहेगा, तो अभी तक क्या समझ में आपको, अभी तक आपको यह समझ में आए, कि अगर बेस का unit place 0 हो, 1 हो, 5 हो, और 6 हो, पावर कुछ भी हो, unit place no change, यह क्या हो गया, हमारा specific rule हो गया, clear है बच्छोए, अब आपके दिमाग में आपके माइड में एक बात चल रही होगी, कि सर, possibilities जो number के आने की है, वो possibilities क्या-क्या है, base में 0 भी हो सकता है, 1 भी हो सकता है, और 2 भी हो सकता है, और 3 भी हो सकता है, 4 भी, 5 भी, 6 भी, 7 भी, 8 और 9, 10 नहीं, क्यों 10 में already 0 आएगा unit place पे, तो हम already ले चुके हैं उसको, तो यह आने की है, 0 से 9 तक कोई भी number हो सकता है, लेकिन अभी तो आपको 0 के बारे में, 1 के बारे में, 5 और 6 के बारे में clear है, अगर इनके अलावा कोई और number आ जाए, for example, 2 अगर आ जाए, फिर क्या होगा, फिर किस तरीके से हम unit place calculate करेंगे, क्योंकि हम उतने times तो 2 को multiply, नहीं कर सकते हैं, 2 multiply by 2, 4, 4 multiply by 2, 8, 8 multiply by 2, 16, तो इस तरीके से हम multiply, कितने times तक करेंगे इसको, यहाँ पर हम कैसे निकालेंगे unit place, यह आपके मन में doubt है, clear है, आईए, उस doubt को clear करने के लिए, कि आपका doubt यह है, कि सर 0, 1, 5, और 6 के अलावा, कोई और number अगर base के unit place पे हुआ, तो उस case मे unit place कैसे calculate करेंगे, इस doubt को clear करने के लिए, सबसे पहले आपको एक concept को develop करना होगा, आए समस्ते हैं पहले, एक concept को समझेंगे यहाँ पर, देखिए, इस concept को clear करने के लिए, सबसे पहले, आपको देखेंगे, मैं एक example ले रहा हूँ, 17 divided by 5, यह 17 divided by लेते हम 4, तो 4, 4 जा, 16 और क्या बचा है यहाँ पर हमारा, 1, अगर यहाँ पर एक और example लेते हैं, 22 divided by 4, 4 जा, 20, रिमिर क्या है, इस case को आप समझेंगे, सबसे पहला आप समझेंगे यहाँ पर, इस 4 का क्या मतलब है, इस 4 का मतलब यह है, मान लिजी, जो 17 है, टोटल आपके पास में 17 खिलाड़ी उपलब्द है, 17 players available है, और मैं आप से कहता हूँ, कि आपको team बनाने हैं, और एक team में 4 player होने चाहिए, तो यह 4 क्या है, एक team में कितने player होने चाहिए, तो यह टोटल player available 17 है, और एक team में 4 player होने चाहिए, आप maximum team बनाओ, कि आप maximum कितनी team आप बना सकते हो, तो आप क्या answer देंगे, सर, maximum 17 player available है, और एक team में 4 player रखना है, तो फिर हम maximum 16 player को ले गर गर टीम बना सकते हैं, 4 team बना सकते हैं, और हमारे यहाँ पर remainder क्या आएगा, 4 team बनाने के बाद यह जो 1 है, यह 1 है क्या, सर, 16 player की team मन जाएगी, अब जो 1 player रह जाएगा, क्योंकि उसकी team नहीं बना पाई, तो उसको में छोड़ना पड़ेगा, ठीक है, आपका 1 का मतलब, इसको आप इस वेवे भी देख सकते हैं क्या, कि इसमें 4-4 के राउंड लूम है, 4-4 के राउंड लूम है, माल लीजिये आपके आपके पास में 17 किलो मीटर का, आपको माल लीजिये, कि आपका 4 किलो मीटर का एक राउंड है, यह माल लीजिये, clear है, पच्छो concept की पो focus कीजिये, आगे सब छीजों के बारे मादे में आपको पता लगीगा, माल लीजे कि 4 km का ये complete round है 4 km और आपको 17 km इसमें travel करना है तो करेंगे 17 km तो 4 round तो complete मारेंगे 16 km ही हो गया 4 round complete मानने के बाद आप 1 km इससे आप आगे जाएंगे यही मतलब इसका इस case में देखिए यहाँ पर भी माल लीजे कि total आपको 22 km चलना है और 4 km का एक round है तो कितने round complete लोगे 5 round complete लोगे उसके बाद 2 km आपको फिट से start करना पड़ेगा तो 2 km आप फिर आगे जाओगे यह clear हुआ अब मुझे गो बताइए कि क्या कभी यहाँ पर 4 remainder आ सकता है आप कहेंगे कि सर 4 player के हम team मना रहे हैं चार player को लेकर कि हम team मना रहे हैं और चार player हमारे पास में extra रह गए तो मैं तो आप से ही कहूँगा कि यहाँ पर आप एक और team बना लो 4 कैसा extra रह सकते हैं जब 4 की team बनानी है तो क्या आप यह कहेंगे सर साथ player extra रह गए चार लोगी team बनानी थी मैं तो आपको यह कहूँगा यार इसमें एक team और बन जाए एक team और बनाओ इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि कभी भी आपका जो remainder है वो diviser से greater हो ही नहीं सकता है आपका जो diviser है जो diviser है always आपका जो remainder है वो diviser से always less होगा क्लिर है इस चीज़ को समझ गया आप सबसे पहले इसका मतलब समझ गया क्या हूँआ कि आपको चार चार के आपको round लेने क्लिर है आईए एक game खेलते हैं उस game से भी अपने concept को पक्का करते हैं अभी मैं आपको जो भी करवा रहा हूँ यह सारी चीजों का इस्तेमाल अभी हम कोशनों में करेंगे क्योंकि आपको logic पता होना चीजों को अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो यह चीजे कहां से आई हैं तो फिलाल आपको यहाँ पर आप मोट आउटा यह धान अखेगा कि कभी भी आपका जो है extra मतलब की remainder कभी भी आपका जो है diviser से ज़्यादा नहीं हो सकता है क्लियर है जहां पर अगर आप माल लीजिये 20 हो 4 का round मार रहे हो तो 45 20 क्या कुछ बचा नहीं क्या मतलब इसका इसका मतलब है कि 20 Kilometer जाना था चार किलो मेंटर का एक तो 5 round पूरे-पूरे होंगे, 5 round माने दुवारा start करोगे, नहीं, 5 वे round पे आप आखरी में रुकोगे और 5 round complete करोगे, तो जब भी आपका reminder 0 आ जाए, इसका मतलब यह होता है कि आप last में बिल्कुल end में रुक गए हो, दुवारा आपने start नहीं लिया, clear है, तो 0 का मतलब क्या हुआ, दुवारा start 5 round के बाद दुवारा start नहीं लोगे, बिल्कुल end में आ करके आप रुक गए, कभी भी आपका reminder diviser से greater नहीं हो सकता है, यह बात भी clear आपको, समझ गए, आगे आए, इसको इसी concept को आगे continue करते हैं, मैं आप से एक बहुत basic सा question पूछ रहा हूँ, वो basic सा question क्या है हमारा, वो basic सा question यह है बच्चे, देखिए, माल लीजे, एक game खेलते हैं, ठीक है, यह एक ऐसा game है, जिसको मैं 5th standard के बच्चों के साथ में भी खेल सकता हूँ, आप सही बच्चे तयार है, यह देखिए, यहाँ पर, माल लीजे, red color है, first step पे, second step पे, green color है, थार्ड स्टेप पे, pink है, fourth step पे, yellow color है, उसके बाद फिर से, red color है, फिर green color है, फिर pink color है, फिर yellow color है, उसके बाद फिर से, red color है, फिर green color है, इस तरीके से यह चल रहा है, तो मेरे आप से पहला कोशिन है, बताए, second step पे, कौन सा color है, तो आप कहेंगे green, ठीक, है, इसमें आप चीज, observe कर पा रहे है, कि चार के बाद, color क्या हो रहे है, repeat हो रहे है, जिससे हमारी घड़ी होती है, clock, कि one to twelve, और twelve के बाद दुबारा से, वो, फिर से one से start हो जाता है, ऐसे यहाँ पर दिखेंगे, अगर आप, तो यह क्या हो रहा है आपका, दुबारा से, यह क्या हो रहे है, यलो के बाद दुबारा से start ले रहा है, clear है, तो यहाँ पर देखेंगे, अगर मैं आपसे पूछो, बताए ज़रा, third step पे कौन सा color है, तो आप बोलेंगे pink, ठीक है, बहुत बढ़िया, चलिए, आप बताए ज़रा, seven step पे कौन सा color है, तो आप बोलेंग आप बताए, 21 step पे कौन सा color है, 21 step पे कौन सा color है, अब आप क्या 21 step पे जाएंगे, नहीं न, आपको पता है, कि 4 पे तो मैं आ जाओंगा yellow पे, फिर मैं 4 पे आ जाओंगा 8 पे yellow पे, फिर मैं 12 पे yellow पे, फिर मैं 16 पे yellow पे, फिर मैं 20 पे yellow पे, फिर मैं 21 पे दुबारा start करू 21 step पर जाने की जुरूत नहीं है, क्योंकि आपको पता है कि जो first step पर color है, वही 21 पर भी color मिलेगा, तो क्यों जाओगे फिर आप 21 पर, इस बात को यह बात पहले clear होई है, कैसे कि आपने देखेगा, मैंने आप से पूचा 21 पर कौन सा color है, तो आपको पता है कि 4 के बाद repeat हो र round पूरे-पूरे होने के बाद दुबारा से स्टार्ट लिया और first step पर आ गया, और फिर आपको जब मालूम है 21 का मतलब first step ही है, तो 21 पर जाने की कोई जरूत आपको नहीं है, आप क्या करेंगे यहाँ पर, first step पर ही जाएंगे, clear है, और first step आपको क्या हो गया यहाँ पर, first step पर आपका color कौन सा है, red, चलिए मैं आप से कुश्चे कर पूछ रहा हूँ, बताए, 18 पर कौन सा color होगा, 18 step पर, तो आप समझते हैं, कि 18 step पर कौन सा color होगा, 18 divided by 4, तो कितने round पूरे होंगे, 4 round पूरे होंगे, 16, और 4 round पूरा होने के बाद दुबारा start करोगे, दूसरे step पर आओ गए, तो जो आपका 18 पर color मिलेगा, वहीं आपका दूसरे step पर color मिलेगा, और दूसरे step पर क्या आपका, green, तो यहाँ पर आपको 18 पर जाकर के अपना time waste करने की जूरुत नहीं है, आप दूसरे step पर जाएए, वहीं से आपको color पता लग जाएगा, यह बहुत बे लेगा, clear है, समझ गए, कोई doubt, अगर बचो इसी में एक example लेते हैं, माल लीजिए मैं आपसे बोलो 24 step पर कौन सा मिलेगा, तो 4 के बाद तो repeat हो रहा है, तो यह 0, अब आप कहेंगे 0 step तो है यह नहीं, 0 step तो है नहीं, बचो 0 remainder आने का मतलब क्या होता है, 0 remainder आने का मतलब यह होता है कि 4-4 के 6 step इसने, 4-4 के 6 round ले लियें, उसके बाद इसने दुवारा start नहीं लिया, तो 0 आने का मतलब क्या हुआ, दुवारा start नहीं लिया, तो कहा रुका है, last में बुका है वो, clear है, तो कहा रुका है वो, last में रिखा हूआ, तो मतलब की 0 अगर आ गया, तो इसका म clear है आए इसी concept के base मना करके आपका जो doubt था कि sir अगर unit place पे 015 और 0156 के अलावा गर कोई ओर number आ जाए तो उस case को हम कैसे solve करेंगे आए अब वही case हम देख रहे हैं एक्जामपल लेते हैं 1, 3, 1, 2, 3, 2, raise to power 27 ठीके बच्चो एक्जामपल लेते हैं इसका मतलब क्या है इसको में multiply करना है 1, 2, 3, 2, multiply by 1, 2, 3, 2, this, 27 times आएगा आप समझते हैं इस चीचको तो यह फिर आपको unit place से focus करना है क्योंकि आपको calculate ही unit place करना है तो भी आप अगर तो भी अगर आप unit place multiply by unit place 2 multiply by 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 27 times जाएगा तो यह 2 raise to power 27 हो जाएगा clear है बच्चो 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2 और यह 27 हो जाएगा तो 27 times multiply by 2 raise to 27 हो जाएगा अब आप इसको solve करेंगे जो result आएगा उस result का unit place क्या होगा एगी ना समाल तो देखेंगे इस case में आप सबसे पहले देखते हैं 2 raise to power 1 result क्या आएगा 2 unit place क्या हो 2 2 raise to power 2 4 unit place क्या हो 4 2 raise to power 3 unit place क्या हो एट 2 raise to power 4, unit place किया वा 16, unit place किया वा 6, 2 raise to power 5, 32, unit place किया वा 2, 2 raise to power 6, 64, unit place किया वा 4, 2 raise to power 7, 128, unit place किया वा 8, 2 raise to power 8, 256, unit place किया वा 6, clear है, समझ गया, तो इस तरीके से आप बच्चे देखेंगे, इसको आगे आप करते रहेंगे तो देखें युनिट पेस क्या है 2, 4, 8, 6 2, 4, 8, 6 इसके बाद भी अगर आप करते हैं तो फिर क्या आएगा आपका 2, 4, 8, 6 इसका मतलब यह है कि different unit place सरफ 4 तरीके कही है उसके बाद कुछ नया नहीं है फिर वही चीज क्या हो रही है आपकी repeat हो रही है तो मतलब क्या हुआ कि 4 के बाद unit place दुबारा से repeat मारता है अर ऐसा सरफ 2 के case में नहीं है आप इसमें से यह जो हम आप से rule discuss करने जा रहा हूँ यह सरफ 2 के लिए नहीं है यह 0 से लेकर करके और यह 9 तक यहाँ पर तो एक चीज तो clear है सभी के case में एक चीज एक clear है कि कम से उसे पहले पर repeat हो जाता है ऐसी बात नहीं है लेकिन maximum 4 के बाद उसको repeat करना ही है चाहाँ आपके base का unit place कुछ भी हो यह चीज तो आपको clear होई ठीक है बच्चो तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपका क्या होगा यहाँ पर कि 4 के बाद यह repeat करेगा ही करेगा तो जब यह 4 के बाद repeat करेगा तो जोड़रोत है मुझे 27 पर जाने की यह 4 के बाद तो दोबारा एक पर ही आ जाएगा तो क्यों मैं 27 पर जाँगा इसलिए सभी केसे हम 4 ही लेके चलेंगे, ऐसे नहीं कि हम 9 के लिए कुछ और 8 के लिए कुछ और डिवाइजर लेके चलेंगे, सब के लिए 4 लेके चलना है, तो 27 divided by 4, देखते हैं 27 पर क्या मिलने वाला है, तो 24 और 3, मतलब यह हुआ कि 6 round complete होंगे, और उसके बाद 6 round complete करने के बाद, वो 3rd step पर आके रुकेगा, तो जो 3rd 2 ratio power 3 पर जो unit place मिलेगा, वही 2 ratio power 27 मिलेगा, तो 2 ratio power 27 तो मैं solve नहीं कर सकता, वो limited time के अंदर, तो 2 ratio power में क्या solve करूँगा, 3, तो इस case में, आप 2 ratio power 27 करने जूरत नहीं है, जो आपके पास में remainder आया, वही आधा power यूज करो, simplify कर आने वाला है बच्चे, 8 आने वाला है, तो क्या समझ में आया हो, इस case में आया, power divided by 4, जो आपका remainder आएगा, unit place के उपर आपको वही आधा power यूज करना है, और फिर आपको देख लेए, आपका unit place क्या आएगा, clear है, कोई doubt बच्चो, किस वच्चे कोई doubt, यह journal method है, सब प्य apply होगा, चलिए, और example लेते हैं, इस case में, देखेए, एक example में, यह देखिए, जहाँ पर रिप्ले स्टावर ने, सब प्या apply होगा, तो आपको पता है कि maximum 4 क्या तो repeat करता है, तो आप क्या करेंगे, power को सीधा 4 से divide करेंगे, 8 जा 32 और क्या है आपका 2 remainder आया, इसका 2 remainder का मतलब आप समझते हैं क्या है, कि वो 8 round लेने के बाद दुबारा 1st और 2nd पर वो आ जाएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि आपको 34 पर जाने की कोई जुरुत नहीं है, तो आपको जब 2nd पर ही मिल रहा है, तो 34 पर क्या 9 और 49 का unit pace आपको answer देना है, तो 9 आपका क्या हुआ बच्चे, 9 आपका answer है, clear है, समझ गए, चलिए, एक और example लेते हैं, एक और example लेते हैं, रिश्व पाबर 36, हम क्या करेंगे, 36 को 4 से डिवाइड करेंगे, और 49 जा, 36 और 0, यहाँ रिमेंडर तो 0 आगया, तो अब जो हम unit pace को पर क्या 0 लेंगे, नहीं, 0 आने का मतलब यह हुआ, कि 9 round complete हुए हैं, उसके बाद दुबारा start नहीं लिया गया, दुबारा start नहीं लिया गया, तो रुका कहा है यह, end में, end मतलब क्या, 4th place पे, तो मैंने पहले भी repeat किया तब को, अभी भी repeat कर रहा हैं चीज को, जब भी आपका remainder 0 आ जाए, आपको power, आपको as of 4 power use करना होगा, तो 2 raise to power क्या होता है, 4, 16, और 16 का in place क्या होगा, 6, टापका answer क्या है बच्चे, आपका answer 6 है, यह चीजे clear हैं सही बच्चे को, कोई doubt किसी बच्चे को, अब आगे बढ़ते हैं, देखिए बच्चो, कुछ और कुश्ण में करते हैं इसके practice, यह general method आप सही बच्चो clear हो गया होगा, हाँ जी बच्चो, देखिए, कुछ और कुश्ण में करते हैं practice, for example, 4 का 1 case discuss करते हैं, 3, 5, 2, 4 raise to power 21, देखते हैं कि unit place पे क्या आएगा, आप इतना time आपको consume नहीं करना है, इसके अंदर इसको solve करने के लिए, आप समझते हैं, power divided by 4, तो 21 की nearest कौन सा नमबर 4 से divided जाएगा 20, तो remainder क्या है आपका, 1, तो इस case में 4 raise to power क्या यूज़ करेंगे, आप 1, तो क्या आपका है बच्चे, आपका 4 क्या है, unit place है, clear है, आगे हैं और example देखते हैं, इस case में देखते हैं, तो इसको 4 से divide करेंगे, और आप भी simple ही देखिए, कि 89 के nearest पहले कौन सा नमबर दो 4 से divide जाएगा, 88, तो 88 में आप देखेंगे, तो remainder क्या आएगा, 1, तो आप क्या use करने आ लें, 4 raise to power 1, तो unit place से क्या आए हो, 4 यह आए, और को example लेते हैं, यह देखिए, आपको last disability rule में आपको मालूम है, last के 2 digits आप चेक कर सकते हैं, divide करकर के, कि इसमें remainder क्या आएगा, तो 27 है, क्यों 4 का जब rule है, जब 4 से divide करते हैं, तो last के 2 digits को चेक करते हैं, तो 27 divided by क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर, 4, तो देखे 27 के nearest कौन सा नमबर दो 4 से divide जाएगा, nearest मनलब की से just पहले, तो 24, तो remainder क्या आए, 3, तो आप यहाँ पर 4 is to power 3 करेंगे, तो क्या है, 64, clear है, समझे हैं आए बच्चो, और unit place पर क्या है आपका, 4 आपका answer है, तो यहाँ पर भी आपके दिमाग में चीजे बैट रहे हैं, क्या, कि यार, base में अगर 4 है, unit place no change, base में 4 है, unit place no change, बेस में 4 है, unit place no change, clear है, समझ गयें, अगर आप ऐसा सोच रहे हैं, कि base में अगर 4 हो, और फिर unit place no change, तो आए एक और example लेते हैं, यह case है, 16, 16 divided by 4, 18 है, 18 को अगर आप 4 सी डिवाइड करेंगे, तो इसके आसपास कौन सा होगा, 18 का आसपास 16 डिवाइड हो जाएगा, तो क्या बचेगा 2, तो 4 raise to power 2, देखिए, 18 divided by 4, 4, 4 जा 16, और 2 remainder 2 ऐसा power उसकर होगे, तो क्या है आपका, 16, 4 का स्कर, तो आपका unit place की आगे, 6, अभी तक आपको ये लग रहा था, कि अगर base का unit place 4 वा, तो ये भी 0, 1, 5, 6 की तरह no change, लेकिन ऐसा नहीं है, यहाँ पर 4 आ रहा था, अब यहाँ पर क्या आ गया, यहाँ पर 6 आ गया, और example ले, चली, और example लेते हैं, 56, चेक करते हैं, divide करते हैं, तो यह 4 से completely divide हो जाएगा, जब 4 से divide हो रहा है, इस case इसमें remainder कुछ आया है नहीं, तो यह last पर रुका है, 0 remainder, और जब भी remainder आपका 0 आ जाए, तो 4 ratio power क्या इस करोगे, 4, 4 multiply by 4, multiply by 4, multiply by 4, clear है, तो 4 into 4, अगर आप करते हैं, तो 16, 16 into 4, 24, 4, 4 into 4, क्या गया, 16, तो क्या गया आपका unit place, 6, तो आप देखिए, यह पर 6 आ रहा है, अभी आपको लग रहा था किस तरह 4 यह आता है, no change, आप देख रहे हैं, मैंने दो example एसे लिए जहांपर 6 आ रहा है, क्या मसला है बेसको, क्या नो इसकी आपने, मैं बताता हूँ बच्चों, देखिए, इसमें क्या observe करने लिए बात थी, आप देखिए, इस case में, power क्या है, ओड, देखिए बच्चे, इस case में power क्या है, ओड, unit place, no change, पावर क्या है, ओड, unit place, no change, और यहां देखिए, यहां क्या है, पावर, even, unit place, 6, पावर क्या है, even, और unit place क्या आपका, 6, तो 4 का भी अपना एक specific rule हो गया, इहां रखिएगा, अगर base का unit place 4 है, और power, base का unit place 4 है, और जो power है, वो power आपका, ओड है, तो इस case में unit place no change, 4 ही आपका unit place रहेगा, अगर base का unit place 4 है, और power आपका even है, इस case में, आपका unit place always 6 आएगा, चलिए, ओड वाला केस क्लियर है, यार no change, कभी-कभी दिमाग से भूल भी आते हैं, कि 4 is to power even था, तो क्या बताया था, क्या रहेगा unit place, तो आप 4 के उपर, एक even power रखके देख लो, छूटा सा, दो रखके देखते हैं, तो 4 is to power 2 क्या आएगा, unit place पे 6, तो 6 इससे, इससे आपको याद रहेगा, clear है बच्चो, कोई doubt, तो यह क्या था हमारा, यह हमने 0, 1, 5, 6, के अलावा 4 का भी अपना एक specific rule, discuss किया है, clear है बच्चो, आगे आगे देखते हैं, कि 9 का क्या case होगा, देखिए बच्चो, 9 का rule पढ़ते हैं, for example, 2, 3, 9 देश तो पावर 15, इस case में 15 से बिलोग कौन सा नमबर जो 4 सी डिवाइड हो रहा है, 12, और देखेंगे यहाँ पर, तो आपका remainder क्या आगा, 3, 9 को पर 3 उस करेंगे, 9 multiply by 9, multiply by 9, तो unit place क्या आएगा आपका, 9, clear रहे न, 7 to 9, तो unit place क्या आगे आपका, 9, तो यहाँ पर unit place, no change, 21, force रिवाइड करेंगे, 21 से बिलोग कौन सा नमबर जो 4 सी डिवाइड हो जागा, 20, तो 1 क्या आगे, रिमेंडर, तो 9 देश तो पावर 1 unit place क्या आएगा, तो आपका unit place 9 ही है, तो यहाँ पर भी आपका अपना एक mindset हो रहा हुगा, कि अगर base, अगर base का unit place 9 है, तो 0, 15, 6 की तरह ही, यहाँ पर भी unit place क्या होगा, no change, clear है, समझ गे, तो अगर आप ऐसा सोच रहे हैं, तो आएट देखिए गया और example देखते हैं, आप देखेंगे, इसको 4 सी रिवाइड करेंगे, तो रिमेंडर क्या आएगा, 2, 9 देश तो पावर 2, 80, 1, unit place क्या आगया, 1, unit place change हो गया है, देखिए, अब 9 नहीं है, 1 आगया, clear है, तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब यह है, in case 9, यह specific rule में 9 का discuss कर रहा हूं, same, अगर पावर ओड है, base का unit place 9 हो, और पावर क्या हो, पावर अगर आपका ओड हो, तो unit place no change, अगर आपका पावर, अगर आपका पावर, even हुआ, अगर आपका पावर, even हुआ, even मतलब समसंख्या, तो इस case में, आप देखेंगे, आपका unit place क्या आएगा, 1 आएगा, हमेशा, जब भी पावर even होगा, तो unit place क्या आएगा, बच्चे आपका, आपका मेशा unit place, 1 आएगा, clear है यह चीज़ आपके, कोई doubt किसी बच्चे को, तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं, कि 9 का specific rule क्या हुआ, कि base का, unit place अगर 9 है, और पावर ओड हो, तो unit place no change, अगर पावर even हो, तो unit place 1, आप exam में आप यह भूल सकते हैं, कि यार जो 9 का power जो है, अगर even हुआ तो यहाँ पर unit place क्या आता है, क्या बताया था, तो कोई बात नहीं, आप 9 raise to power, एक छोटी से even संख्या रखके देखलो, आपको पता लग जाएगा, तो 9 raise to power 2 रखेंगे, तो क्या जाएगा, 81 और 81 unit place क्या 1, तो even में क्या आता है, 1 आता है, clear है, अब आप देखेंगे, हमारे पास पे specific rule, 0, 1, 5 और 6 के हैं, वो यह है, power कुछ भी हो, odd even कुछ भी हो, unit place no change, बात करें 4 के, तो 4 और 9 के 2 के, और मैंने आपको specific rule दिये हैं, इन दोनों के क्या specific rule है हमारे, 4 और 9 के specific rule में common बात यह है, कि power अगर odd हुआ, तो यह दोनो no change, अपनी जगे सा हिलेंगे न, unit place वही रहेंगे, अगर power even हुआ, तो 4 की case में अगर power even हुआ, तो 4 की power 2 करके देखेंगे, 16, 6 आएगा इसका unit place पे, और 90 के से power even हुआ, तो 9 के उपर आप power क्या करके देखेंगे, 9 के उपर power आप 2 करके देखेंगे, तो 81, तो यहाँ पर 1 आएगा, clear है, कोई doubt किसी बच्चे को, तो अब देखें, एग्जाम में आपके किस तरगे से questions इससे पूछे जाएंगे, part B से related, देखेंगे बच्चों, part B से related question किस तरगे से आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उसको समझेंगे हम, एग्जाम में पूछेंगे हम, यह question है, इसको आप 234 गुणा 234 गुणा 234 क्याणवे बार करो, एक result आएगा, यहाँ पर इसको आप 89 टाइम्स इसी सा multiply करो, रिजल्ट आएगा, जो रिजल्ट इस तरीके से आएगे, उन सभी को आप उसे multiply करो, जो एक result आएगा, उस result का unit paste क्या होगा, यह है सबर, तो इस case में आपको क्या करना होगा, पहले आपको individual लेवल पर जाजा करके, आपको separate separate unit paste calculate करना होगा, इस पर इस पर फोकस करें भी, तो यह तो बहिया यहाँ पर फोर आ गया, तो फोर आ गया तो हम क्यों इतने लंबा प्रोसेस पर जाएंगे, हम सीधा अपने specific rule को याद रखेंगे, जब भी basic unit paste 4o, और power auto, unit paste no change, clear है, समझ गये, जहाँ पर अगर आप देखते हैं, तो यहाँ पर 6 आ गया, तो 6 का भी specific rule है, कि 6 का तो power जो भी हो, 6 का कभी भी change होता ही नहीं है, अब देखिए, 9 के case पर, तो 9 का भी specific rule दिया है आपको, 9 के case में क्या है, 9 के case में आपके पास पर power even है, तो 9 raise to power 2 रखके देख लेते हैं, क्या आता है, 81, तो यहाँ पर unit place पर क्या है गाएगा 1, multiply, 2, 2 का कोई specific rule नहीं है, तो कोई बात नहीं, इसको 4 से divide कीजिए, remainder क्या आएगा 1, और जब remainder आपका 1 आएगा, तो आप क्या रखेंगे, 2 raise to power 1, तो 2 ही रहेगा, अब आए इसको मैंने सिखा रखका है, क्यासे करते हैं, तो 4 into 6, 24, unit place क्या 4, 4 into 1, 4, 4 into 2, 8, तो इसका unit place क्या रहेगा, इसका unit place 8 रहेगा, clear आप कोई, समझ गे, इसमे आए एक को question देखते हैं, हानजबच्च, बाएफ्ट कर दो में हाओते हैं, हानजबच्च्च्च्च्च्च, रहे? इस case को समझते हैं clear बच्चो तो सबसे पहले यहां पर अगर आप देखेंगे कि इस case में आप individual लेवल पर remainder unit place निकालते हैं तो यहां पर आपका आएगा 1 और यह 4 है और पावर ओड है तो यहां 4 ही रहेगा minus 9 है पावर ओड है तो यह 9 ही रहेगा ठीक है पहला वह individual लेवल पर आप जागर करके unit place निकालेंगे अगर बोर्ड मास यूज करेंगे पहले वह डिवाइड मुल्टिप्लाइ जो भी sign आपक से देखा unit place पे minus का sign चाहिए इसका कोई sign होता है क्या minus से plus का तो unit place पे को भी minus कभी negative नहीं होता है बट आपका यहां पर unit place किसमें आ गया है यहां negative में आ गया है तो आप जब भी subtract करते हैं तो एक चीज़ देखते हैं जब भी आपका unit place कम पढ़ जाए for example यह case लेते हैं इस इसमें से अगर आप इसको subtract करते हैं तो unit place आपका negative नहीं आता है बल्कि अगर यह कम पढ़ जाता तो क्या करता है यह one carry करता है one carry करने से क्या बन जाएगा यह 18 मतलब कि यह 10 more हो जाएगा 7 है one carry करेगा 17 तो कितना add हो गया 10 add हो गया तो unit place negative होने का मतलब यह हुआ यहाँ पर कि यह इसको जूरत है यह क्या करेगा carry करेगा अब यह 10 carry करेगा अब यह one carry करेगा उससे better क्या है यहाँ पर अगर आप one carry करें उससे better यह है कि आपका जो result आए one carry करने का मतलब ही होता है कि उसमें क्या हो रहा है 10 add हो रहा है तो इ नहीं कि इसमें माइनस को साइन अवोइड कर दे ऐसा नहीं है आपको 10 प्लस करना पड़ेगा क्लियरे अगर इसमें भी देख सकते हैं आपको यह कम पड़ रहा है माइनस करना तो 14 14-9 करेंगा तो 5 आपका वैसे भी आंसर आएगा क्लियरे बच्चे तो कभी भी यूनिट प् आपको आगे बढ़ें अब देखिए पार्ट B में आप इन देख लिए कि इस तरी कुश्यों कैसे करते हैं पार्ट C डिफेरेंट तरीके की हम सीरीज पे काम किस तरीके से करेंगे देखिएगा पार्ट C देखेंगे इसको हम साल्व करेंगे तो यूनिट प्लेस पे क्या आएगा क्लिर है कोई डाउड किसी बच्चे को यहां देखेंगे इस कोश्यों को फिर से में रिपीट कर रहें इस कोश्यों को देखिए आएगे इसकोवर 1 बस 9 देखन पार 2 बस 4 देखन पार 3 बस 9 देखन पार 4 बस 4 देखन पार 5 बस 9 देखन पार 6 अगर आप इसको solve करेंगे तो आपका यहाँ पर अगर आप इसको solve करेंगे तो आपका यहाँ पर इसको पूरा जो result आएगा उस result का आपको जो है unit place वो क्या होने वाला है तो इस case में अगर आप देखते हैं यहाँ पर तो बच्चे आप यह समझे कि यहाँ पर 1,2,3,4,5,6 और आप समझते हैं यहाँ पर कि base में क्या है सिरफ यहाँ तो 4 है यहाँ 9 है 4 और 9 का आपने specific rule को अच्छे से समझा हुआ है क्या समझा हुआ है 4 के उपर power अगर odd है no change power even है 4 के उपर तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर आपका 6 आएगा और 9 का power अगर odd हुआ no change और power even है तो 1 आएगा तो यहाँ पर सरफ 4 और 9 वह specific rule के उपर कोशिन दे रहा है आपको और आगर आप counting देखे 1 2 3 4 5 6 99 और 100 तक है तो counting के अंदर एक खास बात है आप यह देखेगा सबसे पहले कि 4 के उपर 1 4 के उपर 3 4 के उपर 5 4 के उपर 7 4 के उपर 99 तो 4 के उपर जब भी power यूज हुआ है त और 9 के उपर जब भी कोई power का इस्तेमाल किया गया है तो देखिए वो सारे के सारे आपके even power का है इस्तेमाल किया गया है 9 के उपर भी के दोनों equally participate करते हैं दोनों के दोनों बराबर ही उनकी भागिदारी रहती है तो आधे ओड हुए इस हिसाब से और आधे even हुए तो एक बात तो क्लियर है कि एक से लेके 100 तक की गिन्ती में 50 ओड मिलेंगे और 50 आपको even मिलेंगे क्लियर है समझेगे चीज को तो इसका मतलब क्या हुआ आपको इसका मतलब यह हुआ 4 raise to power 1 plus 4 raise to power 3 plus 4 raise to power 5 गई है 4 raise to power 4 raise to power अगर आप देखे 7 क्लियर है और प्लस 9 raise to power 2 plus 9 raise to power 4 plus 9 raise to power यह आपका 7 और यह कहां तक चलेगा आपका 4 raise to power 99 तक जहां देखेंगे अगरा तो यह आपका कहां तक चाहेगा 9 raise to power 100 यही केस है ठीक है तो आपको मालूम है हर बार 4 के उपर पावर ओड ही है तो हर बार क्या आएगा रिजल्ट 4 plus 4 plus 4 plus 4 और यह आपका हमेशा 4 ही आए क्योंकि आप बताये मुझे एक छोटा से एक्जम्बर पूछता हूं मैं मैं 8 रुपए और चार बच्चों को बात रहा हूं तो चारों बपूल कितना होगा क्या आप इसका करेंगे 8 plus 8 plus 8 plus 8 क्या ऐसे करेंगे यहाप फिस सिंपल आप 8 को 4 बार प्लस करने से बेटर क्या 8 को 4 से multiply करेंगे तो 32 ही आएगा तो आप इस ते किसे तो नहीं करेंगे ऐसे ही आप 4 को कितनी बार ये कितनी बार होगा ये 50 होगे ओड तो 4 को 50 बार 4 से प्लस करने से बेटर क्या है कि आप यहाँ पर क्या करें 4 को 50 से multiply कर दे तो 50 बार टाइमस आपको sum करने की जुरत नहीं पड़ेगी यहाँ देखें 9 का तो power even है और even के case में हर बार 1 ही आपका unit please आता है हर बार क्या आएगा आपका 1 प्लस 1 प्लस 1 और 1 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 1 कितनी बार यह प्लस होगा यह भी 50 तैंस प्लस होगा तो यह भी 50 से multiply कर देते हैं तो यह क्या होगे आपका 200 प्लस 50 250 और आपका unit place क्या हुआ 0 आपका answer हुआ clear है कोई doubt किसी बच्चे को समझ गे आगे देखते हैं हां जी बच्चो देखें एक कोईशन देखते हैं पाट स्वी में 4 multiply by 9 multiply by 4 multiply by 9 multiply by 4 multiply by 9 1 2 3 4 5 6 99 4 multiply by 9 99 100 यहाँ पर भी अगर आप देखें सेम तो यहाँ पर अगर आप देखते हैं 4 multiply by 1 4 multiply by 3 4 multiply by 5 और यह 4 99 टाइम्स सक्थ है clear है multiply by 9 multiply by 2 9 multiply by 4 9 9 9 देश्टु पावर 4 multiply 9 देश्टु पावर 6 multiply 9 देश्टु पावर 8 और यह 9 देश्टु पावर 100 रहेग clear है बच्चों तो 9 देश्टु पावर 1 अब देखें यहाँ पर कि 1, 3, 5 तो एक से लेकर 100 तक कितने आप odd select कर पाएंगे half odd होते हैं और half even होते हैं तो यहाँ पर 50 होंगे तो यह 50 observations है तो हर बार क्या आपका आएगा 4 ही तो आएगा आपका हर बार 4 ही आएगा और यहाँ पर इस तरीके से यह कितने times होगा यह आपका 50 times होगा चुकि 50 times होगा multiply भाए यहाँ पर हर case में आपका 1 आएगा चुकि जब 9 की power even हो तो आपका unit place के आता है 1 आता है तो यह 1 into 1 into 1 यह भी 50 times होगा अगर आप देखते हैं यहाँ पर तो 4 into 4 into 4 50 times 4 raise to power 50 multiply by 1 raise to power 50 अगर आप इसको solve करते हैं यहाँ पर इस के आएगा तो 4 raise to power even हो जाए आप जनरल मेथड से जा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं बट आपको specific rule पता है कि 4 raise to power even है तो unit place क्या होगा आपका 6 और यह 1 तो क्या हो आपका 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 आपके 6 है clear है कोई doubt किसी बच्चे को समझ गे सिश को आगे बड़े ठीक है देखिए इस केस में हम देखते है 1 multiply by 2 multiply by 1 raise to power 1 multiply 2 raise to power 2 multiply 3 raise to power 3 multiply 4 raise to power 4 multiply by 5 raise to power 5 multiply by 6 raise to power 6 multiply by this 250 raise to power 250 इसको अगर हम solve करते है तो unit place पे क्या आपका आपका पता है कि यहाँ पर एक time ऐसा आएगा 10 raise to power 10 तो unit place क्या होगा 0 और एक बार आपका 0 आगया तो सबका unit place क्या मना देगा वो 0 और वैसे भी हम unit place पे क्या आएगा 0 आएगा तो इसलिए इस case को solve ही नहीं करना आपको समझ जाना चीए था यहाँ पर क्या आएगा आपका 0 आएगा clear है? समझ गए? कोई doubt बच्चो? तो यह हमारा कौन सा था? यह हमारा part C last part है part D, देखें मच्चें अगर आप इस case को solve करते हो 98 factorial का unit place क्या होगा? 98 factorial का मतलब क्या होगा? इसका मतलब हुआ 98 x 97 x 96 x 95 x 94 factorial को ऐसे भी लिखते है 98 factorial इसका मतलब यह हुआ कि 98 से आप counting ले लो reverse और यह कहा तक आपके चले जाएगे? यह आपके 1 तक जाएगे तो इसको solve करेंगे अगर आप यह 98 factorial की value है 4 factorial की value क्या होगी? तो 4 factorial की value 4 multiply by 3 multiply by 2 और multiply by 1 तो 4 factorial की value जो है वो 24 है तो इसी तरीके से 98 factorial का unit place क्या होगा? तो इसको 98 factorial यह है तो अगर आप इसको solve करते हैं तो जब counting आपके चलेगी तो कहीं न कहीं चलते जलते हैं आपका 0 भी आएगा counting में 30 से होते हुए यह आपके देख रहे हैं आपके 90 से होते हुए निकलेगा? और एक बार 0 आजाए तो आपका answer क्या होगा? फिर आपका unit place 0 तो इस case में unit place क्या आपका? 0 तो हम part D में factorial case discuss कर रहे हैं यह case देखें अच्छे है इस case में अगर आप देखते हैं, solve करते हैं तो सबसे पहले आपको मैंने क्या समझा है कि power को हम 4 से यह 23 raise to power क्या है? 23 raise to power है यह 58, 58 power नहीं है 58 factorial है 58, 57 इस तरीके से plus 32 raise to power 7 नहीं है 7 factorial है इस तरीके से और 129 यहाँ पर अगर आप देखेंगे यह 9 factorial है तो आप इस चीश को समझिए पहले यह मैंने समझाए गया था power को 4 से डिवाइड करोगे तो यह जो power है 58, 57 यह कहां तक जाएगा? यह 1 तक आएगा और जब इसको 4 से डिवाइड करोगे 9 factorial की value है, clear है ना? अगर आप 9 factorial को solve करते हैं और 4 से आप डिवाइड करते हैं तो this, क्योंकि power divided by 4, तो 4 से 4 क्या होगा? तो इसका मतलब क्या हुआ? कि अगर आपके पास में factorial power अगर आपके पास में 4 या उससे greater है तो definitely वो power, वो factorial 4 से डिवाइड हो गई होगा तो यह 4 से complete divide हो गया और जब भी 4 से complete divide हो जाए, तो जब भी 4 से completely divide हो जाए तो इस case में आप जो देखेंगे, वो यह देखेंगे कि आपको power as a 4 use करना होता है power आपको as a 4 use करना होगा, clear है? अब यहाँ 3 का case है 4, clear है बच्चो? तो power आप as a 4 use करेंगे क्योंकि power 4 से completely divide हो जाएगा, तो इसका मतलब यह है, देखें, 58 factorial divided by 4 हो जाएगा divide, 7 factorial divided by 4, completely divided हो क्योंकि 4 से होके निकलेगा, 9 factorial divided by 4 यह completely divided हो जाएगा, इस case में अगर हम चलते हैं और इसको हम solve करते हैं तो देखें, 3 raise to power 4, तो क्या आगा हमारा 81, 1 आगा unit place पे, 2 raise to power 4, तो हमारा यहाँ पर क्या आगा 6 और 9 की power even तो 1, तो देखेंगे हमारे पास पे 8, तो unit place पे क्या हो हो हमारे पास में बच्चे, हमारे पास पे 8 इसका answer है आए बेकुल last question लेते हैं अब, देखें, 32 raise to power 32, raise to power 32, clear है, इस case में unit place क्या होगा, आए इस case को समझते हैं पहले, कि इस case में हमारा unit place क्या होने वाला है सबसे पहले आपको समझना होगा, 2 raise to power 2, power 3, यह और 2 raise to power 2, power 3, दोनों क्या है, इसका यहां bracket है, तो इसका मतलब ही होगा, power and power multiply हो जाएंगे, तो यह होगा 6, तो यह 2 into 2, into 2, into 2, into 2, into 2, into 2, यह, बट इसका मतलब क्या हुआ, कि यह bracket नहीं है, तो 2 raise to power 3 का मतलब क्या होगा टू रिशर तरी के पीछे सॉअल किजए टूरिश रिज़र ठीज गवाए तो इसका मतलब होता है 2 इंटू 2 इंटू यही, तोन में फर्क है, यह तो power multiply को solve जाएगा और यह क्या होगा, 2 की power 3, then इसको solve करेंगे, यह case यही है, आईए इस case को समझते हैं जरा, इस case में अगर आप देखते हैं, 32 तो मैंने क्या सिखाया आपको, always क्या करेंगे, power divided by 4, और अगर आप इसको simplify करते हैं, तो 32 multiply by 32 multiply by 32, हाँ मुझे पता है, आप 32 times करेंगे, लेकिन आप समझेए, कि क्या यह 4 से divide होगा नहीं होगा, हाँ यह 4 से completely divide हो रहा है, तो जब भी आपका power 4 से completely divide हो जाए, जब भी power आपका 4 से completely divide हो जाए, तो आप basic unit place से power as a 4 ही use करते हैं, clear है, तो 16 और unit place प answer है, clear है बच्चो, इसी तरीके से one by one हम जो है एक type को लेंगे, उस type में उस topic को, उस topics related सारे questions करेंगे, जो भी उस पर changes आएंगे, part A, part B, part C, part D, सभी को देखेंगे, फिर unit place based question में practice करेंगे, फिर हम type 2 लेंगे, remainder theorem, clear है बच्चो करेंगे, बच्चो